सोलन के बार नमबर 11 के तहे सूर्य विहास थीत सीवरिस का पानी राजगर रोड पर बहरा है आलम यह है कि सीवरिस का पानी सडक पर बहकर करीब 500 मीटर दूर तक जा पहुंचा है भी धंबना यह है कि सरकारी तंतर का इस ओर कोई ध्यान नहीं है इस कारण स्थाने लोगों व सीवरिस के ठेकेदार को भी स्थाने लोगों ने सूचित किया बाबजूद इसके किसी ने भी इस समस्या का समधान करने की जहमत नहीं उठाई पर नाम सब रूप इसका खामयाजा लोगों को भगतना पढ़ रहा है सीवरिस का पानी खुले में बहने से जहां एक और इसके बदबू दूर दूर तक फैली है इसके चलते यहां रोग फैलने की समभाबनाओं से भी इंकार नहीं किया जा सकता स्थानिय लोगों का कहना है कि सिवरिस का पानी बीदी दो दिनों से निरंतर बहरा है इससे उन्हें वो किराय पर मकान में रह रहे है लोगों को काफी दि समभाधान नहीं निकल पा रहा है उन्होंने कहा कि यहां काफी अवादी है लेकिन सिवरिस के लिए मात 6 इंच की पाइप डाले गई है इस कारण सिवरिस पाइप कभी भी ब्लॉक हो जाती है उन्होंने परसासन से इसका स्थाई हल करने की मांग की है मस्या आज से निया बहुत टाइम से है काफी बार पर्शाशन को बोल भी चुके हैं इसके बारे में एक तो सबसे बड़ी दिक्कत यह है कि जो पाणी जब सिवरिस का नालियों से बाता है नालिये चोक हो जाती है उसके बादे सड़कों पर बेहना शूर कर देता है सड़क कि छंदीं सुमें जा रहा है थाई चेंज की उडालियों थैल रही है किसे दो जिनसे यह सिवरिस का जो पानी है अगर आयो बड़ी गंडीआरी है साब धरों में सामने भी है वजुकाने अगर है पानी शरा जो सब देन्डनीों में और को एए इसकी इसे बीमारियों का झाल झाल